रास उल्लास गर्बा में कैबिनेट मंतरी जीतु पटवारी मुख्य अतीती की रूप में पहुचे इस मौके पर MB News से एक्स्क्लूजिव चर्चा के दौरान जीतु पटवारी ने कहा कि माता रानी की क्रपा से ही वे मंतरी बने है और इस बार भी माता से मनुकामना है कि मध्य प्रदेश और समर्द भने और सभी को रोजगार मिले देखिए ये एक्स्क्लूजिव रूपोर्ट रास उल्लास गर्बा महत्सव का आगाज बड़े ही धुमदाम से किया जा रहा है अबय प्रशाल में लगातार चुमवालिस सालों से ये आयोजन किया जा रहा है इस गर्बा महत्सव में इस शुब अउसर पर हमारे साथ मुख्य अधिती के तौर पर जीटू पटवारी जी मौझूद है पटवारी जी कैसा महसूस कर रहे हैं आप गर्बा महत्सव में आकर लगातार पेंतालिस साल तक एक आयोजन करना और वो भी माता जी की भक्ती में एक साथ सरोबार पूरे शहर को करना और इत्ती प्रतिष्ठा की 45 साल तक परिवार के परिवार जन माता पिता अपने बेटों को और बेटियों को खास कर इत्ते भरोसे से एक स्थान पर भेजना मैं मानता हूँ कि ये एक अच्छा और सुब संकेत मा के आरादना का है और ये एक विश्वास शहर में इस रास उल् बनाया है मैं अपने आपको यहां आकर गोरानविस समझता हूँ मुझे ये भी भावे कि जो इस गर्बे में आता है मनो कामना करता है माता जी की आरादना करता है और फिर कोई अगले साल जब आता है तो मनो कामना पूरी हो जाती है मैंने भी मंत्री बनने की पिछली वार यहां रासुल्लास में मनो कामना की थी और मैं मानता हूँ कि वो पूरी माने की है मैं बहुत मा की भक्ति के साथ सबको शुब कामना है देता हूँ रासुल्लास के सभी आयो जगों को लेर सारी शुब कामना है और सभी इंदोर शहर वासियों को और मधिप्रदेश वासियो मा की भक्ती की आरादना की भावना है इंदोर शहर एक ऐसा शहर है जो भक्ती में प्रियास करता है भावना का और भावना से जागरत करता है भक्ती को तो मैं मानता हूं इस बात को कि ऐसी परिस्तिती में ये जो गर्बा होता है इससे इंदोर शहर का आम जंद जुड़ता है माताओं को और बहनों का एक अच्छा आनंद का उस्सो होता है और उसमें मा के आराधना भी होती है इस पावन अउसर पर आप मां अंबे के भक्तों को क्या संदेश देना चाहते हैं प्रातना करना चाहता हूँ सभी से कि मां की आरादना में हम सब मां से एक मनों कामना करें कि हमारा मद्रदेश सम्रद हो देश देश वीश्व में सबसे नंबर वन हो सब परिवार जनों की नोकरियां थोड़ी कम हो रही है जारी है रोजगार और धंदे नोडबंदी से और व्यापार वेवस्ता के फिसलने से खराब हो रहे वो अच्छे हो और हमारा देश की सरकार और प्रदेश की सरकार उसमें सयोग करें इस भावना के साथ मैं मानता हूँ कि सब को रोजगार मिले सब की मनो कामना पूरी हो और साथ ही साथ समरत दिया है और मा क्याराद नाओं तो यह थे उच्छिक्षा मंतरी पटवारी जी जिनका साफ तोर पर कहना है कि गरवा एक ऐसा नरत्य है जो कि भारते संस्क्रती को पूर्ण रूप से परिवाशित करता है और विश्व में गरवे का एक अलग ही नाम है कैमरा पसन अरुन यादों के साथ युवरासिंग पराद की रिपोर्ट, MP News, Indore